और एक पति को इतना हक तो होता है कि अगर उसकी पत्नी घर छोड़कर जा रही है तो वो उसे रोक सके। तुम भी तो एक पत्नी के हक से हॉस्पिटल में आई थी ना, मेरा ध्यान रखने के लिए। तो अगर पति का ध्यान रखना एक पत्नी की जिम्मेदारी है, उसका हक होता है, तो पति का भी हक होता है, उसकी जिम्मेदारी होती है कि वो अपने पति होने का फर्ज निभाए। अब मेरी बारी है एक पति होने का फर्ज निभाने की। तुम्हें इस घर से जाने से रोकूंगा।
विराट सर, आप जबरदस्ती अपना फैसला मुझ पर नहीं थोप सकते।
अगर तुम्हें यह लगता है तो यही सही, लेकिन एक बात तो तय है, तुम ये घर छोड़कर नहीं जाओगी। और अगर तुमने जाने की कोशिश की तो
तो क्या करेंगे?
पूरी पुलिस फोर्स खड़ी कर दूंगा यहां पर।
कैसे बताऊं तुम्हें अपना हाले दिल, मेरी मोहब्बत है बस मेरा राज़े दिल। सुन लो मेरी धड़कन तेरा नाम पुकारे, जान लो बस जो है दिल में हमारे। आंखें जो कह रही हैं वो ना कह पाए जुबान, कहना है बस अब तो हो तुम ही मेरी जान। Ghum Hai Kisikeypyaarmeiin दिल सुबह शाम, पर तुम्हें लिख नहीं पाऊं मैं उसका नाम। हाय राम, हाय राम।
वैसे मैंने फिटनेस सर्टिफिकेट सबमिट कर लिया है, ड्यूटी ज्वाइन करने का लेटर भी मिल गया है। एक मिशन पर जाना है।
Out station जाना है। वैसे मेरे सीनियर्स सजेस्ट कर रहे हैं कि मैं ये ऑफर एक्सेप्ट ना करूं क्योंकि खतरनाक जो है मिशन। मैं चाहता तो मना कर सकता था, लेकिन फिर जब मैंने पुलिस की नौकरी चुनी है तो मैं जानता हूं कि मेरी राह में खतरे आएंगे। अब अगर मैं ये मिशन पर नहीं जाता हूं ना, तो मुझे ये ज़रूर लगेगा कि मैं अपने फ़र्ज़ के साथ बेईमानी कर रहा हूं। मैं नहीं जाऊंगा तो कोई और जाएगा और किसी और की जान खतरे में होगी। छोड़ो, मैं ही चला जाता हूँ। खैर ये सब छोड़ो, उषा मौसी को बुला लिया मैंने। मेरे आने तक अगर मुझे कुछ हो गया तो वो तुम्हारा ध्यान रखेगी, तुम्हें प्रॉब्लम भी नहीं होगी, ठीक है ना?
कब जाना है आपको?
क्या?
मिशन पे आउट ऑफ स्टेशन कब जाना है आपको?
ओ, मतलब तुम मेरी बात सुन रही थी? मुझे लगा शायद तुम नहीं सुन रही थी।
इस कमरे में सिर्फ हम दोनों है ना, तो जाहिर सी बात है आप मुझे सुनाने के लिए ही बोल रहे थे।
हाँ, क्योंकि मैं तुम्हारी तरह तो नहीं हूं जो कुछ बताया ही ना। सही, मैं अब भी तुमसे अपनी हर चीज शेयर करना चाहता हूं, इसीलिए तुम्हें अभी बता रहा हूं कि शायद दो दिन के लिए मैं नागपुर में नहीं रहूंगा।
एक रिक्वेस्ट करूं विराट सर, आप प्लीज वो सारी बातें दोबारा मत उठाइए, मुझे उस बारे में कोई डिस्कशन नहीं करना।
क्यों डिस्कस नहीं करनी? सही, मैंने तुम्हें सबके सामने ये कहा था कि मैं तुमसे नाराज हूं और इस बारे में मैं अकेले में तुमसे बात करूंगा। तो अब मैं तुमसे क्यों ना पूछूं कि तुम मुझे बिना बताए पुलकित के घर चली गई थी? और बाय the way, मुझे ये भी पता है कि तुम ही ने पुलकित को मना किया था मुझे इन्फॉर्म करने से।
लेकिन मैंने आई को कॉल करके बताया था और मुझे किसी ने बोला नहीं था उन्हें कॉल करने के लिए। मैंने खुद अपनी मर्जी से कॉल किया था और आपको भी तो रात को टेक्स्ट किया था।
फॉर्मेलिटी से ज्यादा कुछ नहीं था सही। तुम जब कॉलेज के लिए गई थी तब क्यों नहीं बताया कि तुम ताई के वहां रुकने वाली हो?
कैसे बताती, मन बना के थोड़ी ना गई थी। वो तो वहां पे कॉलेज में पुलकित जीजू ने मुझे उदास और परेशान देखा तो उन्होंने बोला उनके साथ घर चलो, वहां हरिणी और देवी ताई से मिलकर मन को अच्छा लगेगा। मैंने उन्हें मना भी किया था, लेकिन फिर वो जिद पकड़ गए तो चली गई। और वैसे भी उस दिन मैं आपकी शक्ल नहीं देखना चाहती थी।
ऐसा क्या हो गया जो तुम मेरी शक्ल नहीं देखना चाहती?
क्या हो गया? आप मुझसे पूछ रहे हैं क्या हो गया?
हाँ सही,
आप चाहते हैं कि मैं आपको बताऊं मुझे क्या बुरा लगा, मैंने क्या सुना?
हाँ। पिछले तीन दिनों से मैं तुम्हें यही तो समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि जो तुमने सुना है वो आधा अधूरा है और आधा सच पूरे झूठ से ज्यादा खतरनाक होता है।
आप पाखी दीदी से कमिटेड थे?
तो
आपकी तबीयत तो ठीक है ना?
बहुत अच्छे, अब नाटक कर रही हो मेरी चिंता करने का। तुम्हारी उस जंगली बहू के सामने जो कुछ हो रहा था तब तो तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ा था, है ना?
बस कीजिए ना निनाद, क्यों अपने आप को तकलीफ दे रहे हैं? आराम कीजिए।
विराट को तो परवाह है ही नहीं मेरी, तुम्हें भी कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरी सेहत का, मेरी मन की शांति का, ये सब ये सब तुम्हारी उस जंगली बहू के कारण हो रहा है। एक बेटे को अपने बाप से दूर कर रही है वो। पता नहीं क्या जहर भर दिया है उसने मेरे खिलाफ, मेरे बेटे के मन में।
निनाद शांत हो। इसमें उस बेचारी की क्या गलती है बताइए तो। पिछली बार आपने उस पर हाथ उठाने की कोशिश की थी, अब की बार उसे नीचा दिखाने की कोशिश की। थोड़ा सा अपने गुस्से पर काबू पाकर बोल दे तो तो ना आपको अपमानित होना पड़ता और ना आपका बी पी बढ़ता। मैं आपसे एक विनती करती हूँ निनाद, प्लीज अब की बार जो भी बोलना हो बस बोलने से पहले थोड़ा सो, थोड़ा सोच लीजिएगा। आप आराम कीजिए।
बोलिए विराट सर, आप पाखी दीदी से कमिटेड थे?
हाँ, और एक कमिटमेंट वाली बात हमारी शादी वाले दिन मैंने बताई थी तुम्हें, और अब ऐसा कुछ भी नहीं जो तुमसे छुपा हो, और ना ही मैं किसी से कमिटेड हूं और ना ही अपनी कोई पुरानी कमिटमेंट निभा रहा हूं।
क्योंकि मैं आपकी जिंदगी में हूं, इसलिए मैं आपके और आपके कमिटमेंट के बीच में दीवार बन के खड़ी हूं, है ना? एक बात बताइए विराट सर, क्या आप अपना कमिटमेंट इसलिए नहीं निभा रहे क्योंकि मुझे बुरा लगेगा?
तुम्हें वाकई बुरा लगेगा? मुझे तो नहीं लगता। तुम ही तो कहती रहती हो शादी एक समझौता है, ये रिश्ता रिश्ता ही कहाँ है, है ना?
मुझे ना आपसे बात ही नहीं करनी। मैं क्यों तकलीफ सहूं आपके फालतू के सवालों की वजह से?
मेरी बातों का तुम पर इतना असर पड़ता है कि तुम्हें तकलीफ होगी।
कह दो कि हम दोनों एक दूसरे से प्यार नहीं करते थे। कह दो कि हम दोनों शादी नहीं करना चाहते थे। कह दो कि मैं तुम्हारी बीवी नहीं बनने वाली थी।
I am sorry सही, तुम्हें इतना सहना पड़ा।
आप क्यों सॉरी बोल रहे हैं? सिर्फ कहने के लिए बोल रहे हैं या फील भी करते हैं?
दिल से बोल रहा हूं सही,
किस बात के लिए?
मेरे परिवार ने तुम्हारा अपमान किया उसके लिए।
अगर मेरा किसी ने सबसे ज्यादा अपमान किया है तो वो आपने।
star plus के यूट्यूब पेज पर आने के लिए आपका धन्यवाद। अपने फेवरेट शोज देखने के लिए subscribe to Star Plus YouTube page and hit the bell icon.